सबसे पहले आप स्क्रीन पे प्रूफ देख सकते हैं कि हमको बारह हज़ार रुपये का लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है इस एप्लीकेशन से, वो भी बिना किसी इनकम प्रूफ के। हमको किसी भी तरीके का इनकम प्रूफ नहीं लगा है और हमको जो है लोन अमाउंट बारह हज़ार रुपये का अप्रूव हो चुका है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो मैं आपको बताने वाला हूं कि ये कौन सा एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन से आप लोन कैसे ले सकते हैं, क्या सब आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ेगा, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आपको जो है लोन की नीड है, अगर आपको जो है लोन की सख्त ज़रूरत है, पैसे की सख्त ज़रूरत है, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो इसके लिए जो है आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है रूपी रेडी। कुछ इस तरीके से आपको लिखना है, जैसे कि देख सकते हैं रूपी रेडी आपको लिख करके सर्च करना है। जैसे ही आप जो है रूपी रेडी लिख के सर्च करेंगे तो आपको जो है रूपी रेडी नाम का जो है ऑफिशियली ऐप दिख जाएगा, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, जो कि इस एप्लीकेशन का जो डाउनलोड है टेन मिलियन प्लस है, जो कि काफ़ी ज़्यादा डाउनलोड है। अगर आप जो है इस एप्लीकेशन के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा अबाउट this app, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं इस एप्लीकेशन के बारे में सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। और यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा hundred percent online process fast approval, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ फास्ट अप्रूवल और क्विक जो है आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। और ये एप्लीकेशन जो है आरबीआई रजिस्टर्ड है, जो कि यहाँ पे साफ मेंशन किया गया है registered NBFC with RBI, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। और आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ कि अगर आपका जो है लोन अमाउंट ग्यारह हज़ार रुपये का होता है तो आपका ई एम आई थ्री महीने का बन जाएगा। प्रोसेसिंग फ़ी कितना लगेगा, कितना इंटरेस्ट रेट लगेगा और कितना जो है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होगा, कितना ई एम आई बनेगा, सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है। तो आप यहाँ पे अबाउट सेक्शन में आकर के यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और आपको डॉक्यूमेंट में क्या सब लगेगा तो यहाँ पे साफ लिखा हुआ है, देख सकते हैं address proof, selfie, PAN card और एक बैंक अकाउंट देख सकते हैं। ये सब आपको फिलअप करेंगे, आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आपको लोन लेना है। तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ओपन का ऑप्शन दिख जाएगा, ओपन पे क्लिक करना है। जैसे आप ओपन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे जो प्रोसेसिंग लेगा कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद जो है नीचे आपको जो है एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टार्ट का, तो आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है। फिर आपको जो है यहाँ पे I agree का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है। फिर आपको एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है कुछ इस तरीके से अलाउ कर देना है, देख सकते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा गेट कोड का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ओटीपी यहाँ पे फिलअप करने का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पे टाइमर चल रहा है, तो यहाँ पे आपको जो है ओटीपी फिलअप कर देना है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे ओटीपी का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पे टाइमर चल रहा है। तो चलिए मैं यहाँ पे ओटीपी फिलअप कर देता हूँ। ओटीपी फिलअप करने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। और जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सबसे पहले दिख जाएगा कि आपको कितने तक का लोन मिल सकता है, यानी कि आपको एक एलिजिबिलिटी शो होता है कि आपको जो है कितने तक का लोन मिल सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है पच्चीस हज़ार रुपया, यानी कि आप पच्चीस हज़ार रुपये तक जो है आप इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हैं, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है गेट फर्स्ट लोन, यानी कि आपको फर्स्ट लोन पच्चीस हज़ार रुपये तक ही मिलेगा। और उसके बाद जब आप एक बार लोन लेकर के पे कर देंगे, रीपेमेंट कर देंगे, तो आपका जो है लोन अमाउंट इंक्रीज हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा गेट फर्स्ट लोन, देख सकते हैं, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा। तो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एक मंथली इनकम डालना है। तो आप महीने का इनकम डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, जो भी आप इनकम है, जैसे कि मैं यहाँ पे बारह हज़ार रुपये डालते हैं, आपको जो भी इनकम है आप डाल सकते हैं, income proof यहाँ पे नहीं लगता है। उसके बाद यहाँ पे आता है लोन पर्पस, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कि आपका पर्पस क्या है, क्यों लोन आप ले रहे हैं। तो यहाँ पे आप कोई भी एक रीजन को सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे मेडिकल इमरजेंसी सेलेक्ट करता हूँ, आपको जो चाहे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको एक रेफरेंस फ़ोन नंबर यहाँ पे डालना होगा। यहाँ पे रेफरेंस फ़ोन नंबर इसलिए डालना होता है कि हो सके आपको इस company से फ़ोन आए तो इंक्वायरी के लिए पूछ सकता है कि आप कौन है, ये कौन लेंगे, मतलब इंक्वायरी जस्ट एक इंक्वायरी होता है, इसलिए आपको एक रेफरेंस नंबर डालना है। और रेफरेंस नेम यानी कि आप जिसका मोबाइल नंबर डाल रहे हैं उसका नाम यहाँ पे फिलअप करना है। और उसके बाद जो है आपको टर्म ऑफ कंडीशन पे टिक करना है और यहाँ पे आपको पैन नंबर फिलअप करना है, आपको अपना पैन नंबर, और उसके बाद जो है अपना ईमेल आईडी आपको यहाँ पे फिलअप करना है। और सारा डिटेल फिलअप करने के बाद यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपका डिटेल यहाँ पे शो कर जाएगा, जो भी डिटेल आप फिलअप किए होंगे, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा आपका नाम, जेंडर, पैन आईडी, ये सब जो है आपको लिखा हुआ आ जाएगा। और यहाँ पे ये डिटेल आपको देख लेना है, पैन कार्ड से ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा, जो आप पैन नंबर फिलअप करेंगे उस पैन कार्ड पे जो भी डिटेल रहेगा यहाँ पे ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कंफर्म एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको आधार ई केवाईसी कंप्लीट करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे आधार नंबर फिलअप करना है और आधार नंबर फिलअप करने के बाद स्क्रीन पे कैप्चा दिख रहा होगा, कैप्चा को इस बॉक्स के अंदर आपको फिलअप करना है। और जैसे आप इस बॉक्स के अंदर कैप्चा फिलअप कर देंगे उसके बाद आपको गेट कोड का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप गेट कोड पर क्लिक कर देंगे तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओ टी पी रिसीव हो जाएगा। जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा, तो ओटीपी आप यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है आपका यहाँ पे सारा डिटेल शो कर जाएगा, जैसे कि आपका फोटो यहाँ पे शो कर जाएगा और उसके बाद जो है आपके आधार कार्ड पे जो भी डिटेल रहेगा यहाँ पे आपको शो कर जाएगा। तो ये डिटेल को आपको वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे टिक करना है और उसके बाद यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन मिल जाएगा, कंफर्म पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको बैंक डिटेल्स फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे सबसे पहले आपको बैंक का नाम यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि आप किस बैंक के अकाउंट में, यानी कि जो है जो आप अकाउंट नंबर डालेंगे वो कौन से बैंक का है, तो यहाँ पे बैंक का नाम आपको फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पे अकाउंट नंबर फिलअप करना है, जो भी आप अकाउंट नंबर में पैसे लेना चाहते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एफएससी कोड फिलअप करना है, एफएससी कोड आपके बैंक पासबुक पे मिल जाएगा। और यहाँ पे टर्म कंडीशन है, इस पर टिक करना है और उसके बाद जो है नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है, नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको लोन अमाउंट शो कर जाएगा कि आपको कितने का लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं हमको बारह हज़ार रुपये का लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है, तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं कि दो हज़ार रुपये से लेकर हम अभी बारह हज़ार रुपये तक लोन अमाउंट ले सकते हैं, जो कि यहाँ पे दो महीने का ई एम आई हमारा बन जाता है। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले दिख जाएगा कि कितने का आपको लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है। तो सब कुछ यहाँ पे डिटेल को वेरीफाई कर लेना है और उसके बाद जो है नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा एक्सेप्ट का, तो आपको एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपके लोन अमाउंट का सारा डिटेल शो कर जाएगा, जैसे कि सबसे पहले ऊपर पे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, देख सकते हैं मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा कि आपको कितने का लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है, तो ऊपर पे आपको शो कर जाएगा प्रोसेसिंग फ़ी कितना लग रहा है, कितना आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होगा और सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। और यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा पेमेंट डिटेल्स, यानी कि आपका जो है एनुअल इंटरेस्ट रेट कितना लगा है, यानी कि एनुअल सालाना इंटरेस्ट रेट लगता है, तो यहाँ पे सब कुछ शो कर जाएगा, कितना आपको टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, तो यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ आ जाएगा। तो यहाँ पे सारा डिटेल को वेरीफाई कर लेना है और उसके बाद जो टर्म कंडीशन है इस पर टिक करना है और एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद जो है आपको ई मैंडेट कंप्लीट करने का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि ई मैंडेट में आप जो है एटीएम कार्ड डिटेल डालेंगे और एटीएम कार्ड डिटेल फिलअप करके नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। और ई मैंडेट इसलिए कंप्लीट करना होता है कि जितना का ई बनेगा उतना ई जो है आपके बैंक अकाउंट से ऑटो कट हो जाएगा, तो इसलिए आपको ई मैंडेट कंप्लीट करना जरूरी है। तो ई मैंडेट कंप्लीट कर लेना, जो कि एटीएम कार्ड के डिटेल से ई मैंडेट कंप्लीट हो जाता है। और ई मैंडेट कंप्लीट कर देंगे, उसके बाद जो है आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाएगा, जितना भी लोन अमाउंट अप्रूव हुआ होगा उतना अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो आप कुछ इस तरीके से जो है आप इस एप्लीकेशन से बिना किसी इनकम प्रूफ के आप लोन ले सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.